भारत और इंग्लैंड के बीच पहला टेस्ट मैच हैदराबाद में खेला जाना है। viratkohli की गैर मौजूदगी में हर किसी की निगाहें अब rohitsharma पर है। मैच से पहले इंग्लैंड के तेज गेंदबाज मार्क वुड का बड़ा बयान सामने आया है। मार्क वुड ने मंगलवार को कहा कि भारतीय कप्तान rohitsharma को शॉर्ट पिच गेंदों के बेहतरीन इस्तेमाल से नियंत्रित करना उनकी और उनकी टीम की पांच मैचों की Test series में भारत को हराने की योजना में प्रमुखता में शामिल होगा। बता दूं कि पहला टेस्ट गुरुवार से हैदराबाद में शुरू होगा और मार्क वुड ने कहा कि पिचों की प्रकृति धीमी होने के बावजूद उनकी रणनीति में मदद मिल सकती है। आगे बोलते हुए मार्क वुड ने कहा कि जब मैं मैदान पर उतरूंगा तो परिस्थितियों का आकलन किया जाएगा। यह बाउंसर का कम इस्तेमाल होता है, लेकिन पिच कभी-कभी दोहरी गति वाली हो सकती है और यदि धीमी भी है तो गेंदबाजों को मदद मिल सकती है क्योंकि बल्लेबाजों को शॉट खेलने में दिक्कत होगी। आगे उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि rohitsharma जैसा खिलाड़ी शॉर्ट गेंद के खिलाफ कितना अच्छा है। इसका मतलब यह नहीं है कि मैं बाउंसर नहीं फेंकूंगा, इसका मतलब सिर्फ यह है कि मुझे बेहद सटीक होना होगा और सही समय पर गेंदबाजी करनी होगी। कप्तान बेन स्टोक्स और कोच ब्रैंडन मैकमुलन के नेतृत्व में इंग्लैंड आक्रामक cricket खेल रहा है, लेकिन वुड ने कहा है कि टीम परिस्थितियों के अनुकूल ढलने को भी तैयार है। वुड ने कहा, मुझे लगता है कि हम खेल को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। मुझे लगता है कि कभी-कभी यह समझदारी होती है कि आप अपनी स्थिति मजबूत करो और भारत पर वापस दबाव डालो। चौंतीस वर्षीय वुड ने कहा कि दबाव से निपटना भी यह तय करने में महत्वपूर्ण कारगर होगा कि क्या इंग्लैंड भारतीय सरजमी पर इतिहास रचेगा, जैसा उन्होंने 2022 के अंत में पाकिस्तान के खिलाफ किया था। आगे वुड ने कहा, मुझे लगता है कि यह सब जरूरत पड़ने पर दबाव को झेलने के बारे में है। हमें उस दबाव को झेलना होगा और फिर जब समय हो तो फिर आक्रमण करना होगा। बल्ले और गेंद दोनों के साथ ऐसा ही है। बता दूं कि इंग्लैंड साल 2022 में पाकिस्तान को उसके घर में 3-0 से हराकर घरेलू मैदान पर उसका क्लीन स्वीप करने वाली पहली मेहमान टीम बन गई थी। बता दूं कि भारत में इंग्लैंड ने पिछली Test series साल 2012-13 में एलिस्टर कुक की अगुवाई में जीती थी। मार्क वुड ने आगे कहा कि हम यहाँ की चुनौतियों को जानते हैं। भारत अपने घर में बहुत कम हारते हैं। मुझे लगता है कि यह हमारे लिए फ्री हिट की तरह है, जहां हम कुछ अलग करने की कोशिश कर सकते हैं। आगे उन्होंने कहा, हमने हाल ही में पाकिस्तान में इतिहास रचा, प्रत्येक मैच जीतने वाली पहली टीम बन गए। इसलिए यहाँ कुछ ऐतिहासिक करने और भारत को उसकी ही परिस्थितियों में हराने का एक और मौका है। वुड ने इस सीरीज के लिए इंग्लैंड की तैयारियों की कमी से जुड़ी चिंताओं को खारिज करते हुए कहा, उनकी टीम ने अबू धाबी में शिविर में अच्छी तैयारी की है। वैसे आप कितने एक्साइटेड हो भारत और इंग्लैंड के Test series के लिए, अपना ओपिनियन कमेंट्स करके बताइए। आशा करता हूँ कि ये जानकारी भरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को एक लाइक कर देना और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ नए और रोचक जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।